pali rajsthan में बेसबॉल प्रतियोगिता हुई। पाली बेसबॉल संघ द्वारा पाली शहर के आयोजित किया गया। यह प्रतियोगिता 3 नवंबर से शुरू हुई, जो 6 नवंबर तक आयोजित हुई। 4 दिवसीय इस प्रतियोगिता में बालक वर्ग की 14 तथा बालिका वर्ग की 6 टीमों ने भाग लिया। लड़कों में बीकानेर प्रथम, बाड़मेर द्वितीय तथा पाली और दौसा में टाई अप के साथ तृतीय स्थान प्राप्त किया। इसी क्रम में लड़की की टीम में भरतपुर प्रथम, दौसा द्वितीय तथा पाली ने तृतीय स्थान प्राप्त किया। समापन कार्यक्रम की अध्यक्षता हेमंत सिंह व सचिव दिनेश कुमार के द्वारा की गई, जिसमें विशिष्ट अतिथि के रूप में ओलंपिक संघ सचिव राजेश पाटनेचा तथा शारीरिक शिक्षा शिक्षक किशन मेवाड़ा, जितेंद्र सिसोदिया एवं केसर सिंह, लोकेश शर्मा समाज सेवी के द्वारा की गई। राजस्थान के दौसा जिला से रोहित ठाकुर, बीकानेर जिला से मोहन पुनिया, बाड़मेर जिले से सुनील जाट, भरतपुर से तनु, जोधपुर से विजय शर्मा शामिल हुए। कार्यक्रम में राजेश पाटनेचा ने अपने उद्बोधन में कहा कि जीवन में खेल के महत्व को बताया और कहा कि खेलने से मन में एकाग्रता आती है तथा शरीर के मानसिक तथा शारीरिक विकास तीव्र गति से होता है। खेलने से आप अपने लिए एक नया रास्ता खोलते हैं जो आपको उनके उत्कृष्ट ऊंचाइयों पर पहुंचाता है। वहीं केसर सिंह तथा लोकेश ने प्रमुख ध्यानचंद के कहे शब्दों को दोहराते हुए कहा कि आपका खेल ऐसा होना चाहिए कि जैसा न पहले किसी ने खेला हो न कभी आगे कोई खेल सके। आपके खेल से ही आपकी पहचान होनी चाहिए। इसके बाद खिलाड़ियों को उसके पुरस्कार के लिए विशिष्ट अतिथि द्वारा पदक और ट्रॉफी प्रदान की गई। इसके साथ ही इस कार्यक्रम की समापन की घोषणा हेमंत सिंह द्वारा की गई।